Hello friend, free cooking YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। 50 प्लस FREE COOKING courses आपको हमारे FREE COOKING चैनल की प्लेलिस्ट में देखने को मिलेंगे। 50 प्लस FREE COOKING courses में आज हम रिफ्रेश शरबत एंड shake के कोर्स की तरफ चलते हैं। इस कोर्स में अब तक हम अलग-अलग टाइप के रिफ्रेश शरबत एंड shake की रेसिपियां आपके पास लेकर आ चुके हैं। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं टेस्टी टेस्टी रिफ्रेश आम पन्ना की रेसिपी। हमारी बताई गई रेसिपी से टेस्टी टेस्टी आम पन्ना मीठा भी है और तीखा भी है। इस मीठे और तीखे आम पन्ना की रेसिपी को शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। रेसिपी के पसंद आने पर रेसिपी को लाइक और अपने फ्रेंड्सों में शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए इस वीडियो में आगे देखते हैं टेस्टी टेस्टी आम पन्ना कैसे बनाया जाता है। फ्रेंड्स, आम पन्ना बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ कच्चा आम। यहाँ पर मैं कच्ची कैरी को छीलकर कैरी के पल्प को गुठली से अलग कर दूँगी। कच्ची आम्बी को छीलने के बाद अब मैं इसके पल्प को गुठली से अलग कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, आम पन्ना बनाने के लिए मैंने कच्चे आम के पीसेज कर दिए हैं। अब मैं कच्चे आम को पकाने के लिए इन्हें कढ़ाई में डाल रही हूँ। कच्चे आम के पीसेज को पकाने के लिए मैं ले रही हूँ पानी। अब मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ चीनी। अब मैं ले रही हूँ अदरक का छोटा सा टुकड़ा। अदरक से आम पन्ना में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आपको अदरक पसंद नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। आम पन्ना बनाने के लिए अब मैं ले रही हूँ काली मिर्च का पाउडर। मैं ले रही हूँ काला नमक। अब मैं ले रही हूँ हरी सौंफ का पाउडर। आम पन्ना को टेस्टी टेस्टी बनाने के लिए मैं ले रही हूँ चाट मसाला पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर। मैं ले रही हूँ सफ़ेद नमक। आम पन्ना को टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने काला और सफ़ेद दोनों तरह के नमक लिए हैं। आम पन्ना में बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ हरी छोटी इलायची। छोटी इलायची को हल्का सा कूट कर इलायची का मुंह खोल लेना है। डाले गए सभी इंग्रेडिएंट को कच्चे आम और पानी में अच्छी तरीके से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अब मैं कढ़ाई को ढक करके कच्चे आम के गलने तक मीडियम आंच पर पकाऊंगी। फ्रेंड, कच्चे आम को पकाते हुए 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब मैं चेक कर रही हूँ कि कच्चा आम अच्छे तरीके से कुक हुआ है या नहीं। आम पन्ना बनाने के लिए आपका कच्चा आम अच्छे तरीके से पक जाना चाहिए। ये देखिए फ्रेंड, कच्चा आम अच्छी तरीके से पक गया है। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। फ्रेंड, अब मैं इसे ठंडा करने के लिए रख रही हूँ। जितना मेरा ये ठंडा होगा इतना मैं आम पन्ना बनाने के लिए मसाला तैयार कर लेती हूँ। आम पन्ना का मसाला बनाने के लिए मैं ले रही हूँ जीरा। अब मैं ले रही हूँ साबुत हरी सौंफ, साबुत काली मिर्च। आम पन्ना में बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए मैं ले रही हूँ एक बड़ी इलायची। बड़ी इलायची की जगह आप छोटी हरी इलायची भी ले सकते हैं। अब मैं जीरे के हल्का सा रोस्ट होने तक इन सभी इंग्रेडिएंट को मीडियम आंच पर एक मिनट के लिए रोस्ट कर रही हूँ। फ्रेंड, एक मिनट में ही जीरा हल्का सा रोस्ट हो गया है। अब मैं गैस को बंद कर रही हूँ। फ्रेंड, मसाला बनाने के लिए अब मैं इन सभी इंग्रेडिएंट को ठंडा करने के लिए एक प्लेट में कर रही हूँ। सभी इंग्रेडिएंट के ठंडा हो जाने के बाद मैं इन सबको मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। मैं मिक्सी के जार में डाल रही हूँ चाट मसाला पाउडर। अब मैं ले रही हूँ काला नमक।
अब मैं इन सबको मिक्सी में घुमाकर फाइन पाउडर बनाकर तैयार कर दूँगी। ये देखिए फ्रेंड, सभी इंग्रेडिएंट का फाइन पाउडर बनाने के बाद हमारा आम पन्ना मसाला बनकर तैयार हो गया है। आम पन्ना मसाला को मैं एक बाउल में कर दूँगी। फ्रेंड, आम पन्ना मसाला बनाने के साथ साथ हमारा पकाया हुआ कच्चा आम भी ठंडा हो गया है। फ्रेंड, अब मैं कच्चे आम के पीसेज और पानी को छलनी में डालकर अलग अलग कर रही हूँ। कच्चा आम और पानी के अलग अलग हो जाने के बाद मैं कच्चे आम के पीसेज को मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। पुदीने के पत्तों से आम पन्ना में अच्छा फ्लेवर आता है, इसलिए मैं कुछ पुदीने के पत्ते मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। फ्रेंड्स, कच्चे आम और पुदीने को मिक्सी में घुमाकर मैं इसका फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, मिक्सी में घुमाने के बाद आम पन्ना बनाने के लिए कच्चे आम का फाइन पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। फाइन पेस्ट बनाने के बाद अब मैं कच्चे आम से अलग किया हुआ पानी मिक्सी के जार में डाल रही हूँ। अब मैं पेस्ट और पानी को मिक्सी में घुमाकर मिक्स करूँगी। ये देखिए फ्रेंड, मिक्सी में घुमाने के बाद आम का पेस्ट और पानी अच्छे तरीके से मिक्स हो गए हैं। आम पन्ना को पीते समय मुंह में आम के रेशे ना आए, इसलिए मैं इसको छलनी में डालकर छान रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड, आम पन्ना को छलनी में छानने से आम के रेशे अलग हो गए हैं। अब मैं अपने आम पन्ना को ठंडा करने के लिए फ्रिज में एक से दो घंटे के लिए रख रही हूँ। फ्रेंड, दो घंटे रखने के बाद मेरा आम पन्ना अच्छे तरीके से ठंडा हो गया है। ये देखिए, मेरे आम पन्ने की कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी है। मैं इसमें ठंडा पानी डालकर इसको पतला करूँगी। अब मैं अपने आम पन्ना में ठंडा पानी डाल रही हूँ। ठंडा पानी आप अपने आम पन्ना की कंसिस्टेंसी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं इसमें दो कप पानी डालकर मिक्स करके इसकी कंसिस्टेंसी को चेक करूँगी। दो कप पानी मिलाने के बाद मेरे आम पन्ना की कंसिस्टेंसी गाढ़ी है। मैं इसमें एक कप पानी और मिला रही हूँ। आपको भी अपने आम पन्ना में थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और मिक्स करके देखना है कि आपको अपने आम पन्ना की कंसिस्टेंसी कितनी पतली रखनी है या फिर कितनी गाढ़ी रखनी है। तीन कप पानी मिलाने के बाद मेरे आम पन्ना की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो गई है। अब मैं आम पन्ना को टेस्ट कर रही हूँ कि इसमें मिठास कैसी है। फ्रेंड, टेस्ट करने के बाद मेरे आम पन्ना में मिठास एकदम परफेक्ट है। अगर आपको अपने आम पन्ना में मिठास कम लगे तो आप इसमें और चीनी अपने टेस्ट के हिसाब से मिला सकते हैं। अब मैं आम पन्ना को गिलास में सर्व करने के लिए इसे जार में कर दूंगी। फ्रेंड, मैंने आम पन्ना को जार में कर दिया है और मैंने यहाँ पर दो गिलास ले लिए हैं आम पन्ना को सर्व करने के लिए। अब मैं इन दोनों गिलासों में डाल रही हूँ क्रश्ड आइस। आइस आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कितनी भी कर सकते हैं। अब मैं ले रही हूँ आम पन्ना मसाला। आम पन्ना मसाला थोड़ा थोड़ा मैं इन दोनों गिलासों में डाल रही हूँ। आम पन्ना मसाला आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। आइस और आम पन्ना मसाला गिलासों में डालने के बाद अब मैं इन गिलासों में डाल रही हूँ आम पन्ना। आम पन्ना को गिलासों में करने के बाद मसाला और आम पन्ना को आपस में अच्छे तरीके से मिक्स करना है। फ्रेंड, गार्निशिंग के लिए मैं आम पन्ना के ऊपर रख रही हूँ पुदीने की लीफ।
आप पुदीने की लीफ को क्रश करके आम पन्ना में भी मिक्स कर सकते हैं। आम पन्ना में यूज होने वाले सभी इंग्रेडिएंट की क्वांटिटी के हिसाब से यहाँ पर छः से सात गिलास आम पन्ना बनकर तैयार होता है। ये देखिए फ्रेंड, टेस्टी टेस्टी और स्पाइसी आम पन्ना बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, हमारी बताई गई रेसिपी से आप भी अपने घर पर आम पन्ना ज़रूर बनाकर देखें। हमारी बताई गई रेसिपी से आम पन्ना पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा कूल है। फ्रेंड, अगर आपको हमारे आम पन्ना की रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस रेसिपी को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और अपने अनुभव हमारी इस रेसिपी के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, रिफ्रेश शरबत एंड शेक के कोर्स में आम पन्ना की रेसिपी को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। इस कोर्स की एक और न्यू रेसिपी हम आपके पास जल्दी ही लेकर आने वाले हैं। ओके फ्रेंड, फिर मिलेंगे। Bye bye.